हाय फ्रेंड्स, बच्चों के स्कूल खुलते ही सभी मम्मियों का एक ही टेंशन है कि आज टिफिन में क्या दे। तो इसलिए आज मैं झटपट बिना आलू का मसाला रेडी करके ही बच्चों के फेवरेट आलू पराठा की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए मैं सबसे पहले गेहूं का आटा ले रही हूँ। यहाँ पे 100 ग्राम गेहूं का आटा हमने लिए हैं। अब इसी के साथ साथ स्वाद अनुसार नमक और हाफ टी स्पून काली मिर्च इसमें ऐड करके सारे चीज़ों को अच्छी तरह से हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। ये जब मिक्स हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो इसे हम लिक्विड डो बनाएंगे, तो इसलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा इसमें ऐड करें और इसका एक पतला सा बैटर रेडी कर ले। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करके बैटर को हम रेडी कर रहे हैं। आप चाहे तो एक ही बार में पानी इस पे ऐड करके इसे अच्छी तरह से एक स्मूथ सा बैटर रेडी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे बैटर हमारा रेडी हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाला। तो सबसे पहले आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर और साथ में हरी मिर्च ऐड कर देंगे। बच्चे अगर तीखा ना खाए तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे चॉप्ड किया हुआ प्याज, चॉप्ड किया हुआ टमाटर और बस इस सबको हम अच्छी तरह से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे और भी थोड़ा सा कुछ सब्जी जिसे मैंने बारीक से चॉप्ड कर ली हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं चॉप्ड किया हुआ कैप्सिकम, ग्रेट किया हुआ गाजर और यहाँ पे ग्रेट किया हुआ आलू भी ऐड कर रही हूँ। जी हाँ, आज मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत ही यूनिक सा आलू की पराठा रेसिपी, लेकिन एक अलग ही स्टाइल पे। तो चलिए सारे चीज़ मिक्स करने के बाद इसे हम साइड में रख के एक बोल में ले लेंगे एक अंडा और इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। इसे अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। अंडा जब अच्छी तरह से फेंटना हो जाए तो ये जो बैटर हम रेडी करके रखे थे इसे हम ये अंडा मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मिक्स करके बहुत ही अच्छी तरह से इसकी मदद से भी इसे मिक्स कर लेते हैं और ये हमारा बैटर हो गया है रेडी। अब है इसे बनाने की बारी। तो चलिए सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमें चाहिए फ्राई पैन। तो इसे हम गर्म होने के लिए बैठा दिए थे। गैस का फ्लेम लो में रख के हाफ टी स्पून हम रिफाइंड ऑयल इसमें ऐड करके ब्रश के मदद से इसे हम ग्रीस कर लिए हैं। अब बैटर को हम इस तरह से इसमें ऐड करके फैला लेंगे। जैसे हम लोग लिक्विड पराठा बनाते हैं ठीक उसी तरह से इस बैटर को भी हम फैला के फिर इसको कवर करके कुछ मिनट पका लेंगे। कवर करके पकाने से जो सब्जी है बहुत ही आसानी से और जल्दी ही पक के रेडी हो जाएगा। तो एक साइड हो गया है, अब इसे पलट के दूसरा साइड भी पका लेंगे। लेकिन इसमें होगा थोड़ा सा ट्विस्ट, क्योंकि यहाँ पे एक एग को हम फेंट लिए हैं और ये जो फेंटा हुआ एग है इसके ऊपर हम स्प्रेड कर देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा करके एग को ये जो पराठा है इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे तो हमारा बनके रेडी हो जाएगा एग और आलू का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा पराठा रेसिपी। बच्चे हो या बड़े, इस पराठे को अगर एक बार खाएंगे तो बार-बार खाने को मन चाहेगा। तो आप लोग भी एक बार इसे घर पे जरूर ट्राई करके देखें, आशा करती हूँ पसंद आएगा। तो चलिए एग को स्प्रेड करने के बाद कवर करके थोड़ा सा हम पका लेंगे ताकि एग भी अच्छे से पक जाए। अब एक साइड हो गया है, अब इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड भी ठीक उसी तरह से एग को स्प्रेड कर देंगे। यहाँ पे हम चुटकी भर नमक ऐड करके एग को हम फेंट लिए हैं और इसके ऊपर हम फैला लेंगे। बहुत ही टेस्टी एक रेसिपी है, आप लोग घर पे ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो चलिए इस तरह से हमारा एग आलू का पराठा बनके रेडी टू सर्व। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, और यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। आप बच्चों के टिफिन में भी इसे सर्व कर सकते हैं और इसके अलावा Breakfast में आप इसे बना के बच्चे हो या बड़े सभी को सर्व कर सकते हैं। तो कैसा लगा आज का ये रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.